हम लोग पढ़ेंगे past continuous tense के बारे में। past continuous tense क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है, पहचान क्या होता है, और सबसे बड़ी बात कि इसमें जो टाइम यूज होता है पास्ट का उसके बारे में जानेंगे। तो एक एक पॉइंट के बारे में बढ़िया से समझते हैं। तो सबसे पहले कंटिन्यूअस टेंस होता क्या है। जैसा कि हम लोग प्रेजेंट में बोलते हैं भाई काम चल रहा है, तो past continuous tense में हो जाएगा काम चल रहा था। और सबसे बड़ी बात जो आपका है टेम्पररी एक्शंस, मतलब सर अस्थायी काम। जो आपका past continuous tense है, देखिए क्या कहता है डेफिनेशन, परिभाषा, to express temporary actions in the past, यानी कि वैसा काम जो भूतकाल में अस्थायी रूप से हो रहा था। अब आप सोच रहे होंगे कि अस्थायी काम क्या होता है। देखिए अगर मैं बोलूं सर कि मैं जा रहा था, तो ये आपका कौन सा काम हो गया, टेम्पररी काम आपका हो गया। तो बनाएंगे कैसे, I was going. बात करते हैं पहचान की। पहचान का वर्ड क्या होता है भाई, रिकॉग्निशन होता है। तो बढ़िया से देखिएगा, मूल क्रिया के अंत में, मूल क्रिया का मतलब होता है बेस फॉर्म। कौन सा फॉर्म, बेस फॉर्म। मूल क्रिया के अंत में क्या है, रहा था, रहे थे, रही थी, ये आपका हो गया पहचान। कौन सा टेंस का भाई, past continuous tense का। रहा था, रहे थे, रही थी, ठीक है। और इसमें टाइम भी आपका होगा, और टाइम के लिए दो याद रखिएगा, ये then और those days, ये आपका एयरफोर्स ने भी कॉम्पिटिटिव पेपर के लिए बहुत ही सर आपका काम आने वाला है। बात करते हैं स्ट्रक्चर, बनावट की। तो देखिए कैसे भाई बनेगा। पहला होता है अफर्मेटिव सेंटेंस, हिंदी क्या होता है, स्वीकारात्मक वाक्य, that means जिसे आप एक्सेप्ट करते हैं। सब्जेक्ट के बाद वाज वर आप ले लीजिएगा, उसके बाद क्रिया का चौथा रूप जिसका नाम है भाई प्रेजेंट पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल। उसके बाद क्या लेंगे, ऑब्जेक्ट, जिसका हिंदी होता है कर्म। अब सिंपल सा है भाई कि वाज कहां यूज करेंगे, वर कहां, आई, ही, सी, इट और एक नाम के साथ क्या यूज करेंगे, वॉज। We, you, दे, दो नाम के साथ वर। तो भैया मेरे वो जा रहा था, जा रहा था जाने दो, कैसे बनेगा, he was going. देखो भाई ही है तो क्या हुआ, वॉज हुआ। तुम पढ़ रहे थे, you were reading, negative होगा बस कुछ नहीं कीजिएगा। वाज वर के बाद नॉट, उसके बाद we four, उसके बाद ऑब्जेक्ट। वह नहीं जा रहा था तो कैसे भाई बनाएंगे, he was not going.
एंट्रोगेटिव यानी कि सर प्रश्न पूछेगा वो क्या से, स्टार्टिंग में ही क्या होगा, तो आप वाज वर को शुरू में ले लीजिएगा, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वी फोर, उसके बाद ऑब्जेक्ट। बनाएंगे कैसे, क्या वह जा रहा था, तो वॉज ही गोइंग। रही बात चौथा स्ट्रक्चर नेगेटिव इंट्रोगेटिव की, तो वाज वर के बाद ले लीजिएगा सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब फोर, उसके बाद ऑब्जेक्ट। सेम एक ही जैसा तो है, बस सब्जेक्ट के बाद आपको क्या ऐड करना है, नॉट। क्या वो नहीं जा रहा था, कैसे बनेगा, वॉज ही नॉट गोइंग। पांचवा देखिए सर, चौथा में आप बस केवल एक वर्ड ऐड कर दीजिएगा, डब्ल्यू एच। मालूम है आपको बेसिक नौ होते हैं। वाज वर बिल्कुल same, subject same, not before object. वह क्यों जा रहा था, कैसे बनाएंगे, वाई वॉज ही गोइंग। ये आपका हो गया पांच स्ट्रक्चर। अब बात करते हैं नोट की। देखिए भूतकाल की आदत, जो पास्ट में सर आपका आदत है उसको बताने के लिए दो इंपॉर्टेंट वर्ड का यूज करते हैं। एक तो यूज्ड टू, आपने पढ़ा है सर, और दूसरा मैं बता दूं वुड का यूज। जैसे मैं जाया करता था, आई यूज्ड टू गो या आई वुड गो। वुड के बाद टू का यूज नहीं करते हैं क्योंकि मॉडल्स है और मॉडल्स के बाद टू का यूज नहीं होता है। अगर मैं कहूं सर कि वह शराब पिया करता था, भूतकाल की आदत है, तो बनेगा कैसे, he used to drink wine या ही वुड ड्रिंक वाइन। तो आज की इस क्लास में हम लोग पढ़े हैं past continuous tense के बारे में। वैसा काम जो भूतकाल में अस्थायी रूप से हो रहा था, पहचान पढ़े, रहा था, रहे थे, रही थी। दो इंपॉर्टेंट कोड है सर इसका, देन और दोज डेज। जिस क्वेश्चंस में ये दोनों मिलेंगे उसमें सर वाज वर के बाद वी फोर का आना बिल्कुल जरूरी है। अफर्मेटिव होता है वाज वर के बाद V four plus object, negative होगा तो वाज वर के बाद नॉट ले लीजिएगा, इंट्रोगेटिव में वाज वर स्टार्टिंग में ले लीजिएगा, वाज वर के बाद सब्जेक्ट नॉट, नेगेटिव इंट्रोगेटिव में, और डब्ल्यू एच क्वेश्चंस में आपका हो जाएगा डब्ल्यू एच ऐड कर दीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में एक जवाब दीजिएगा कि मोहन झूठ नहीं बोल रहा था, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना। ये आपका हो गया past continuous tense.